और वहीं कुरुद के मेघा निवासी पंडित दुर्गेश शर्मा बहुत ही कम समय में सनातनी को एकजुट करने के उद्देश्य को लेकर क्षेत्र में श्री शिव महापुराण कथा का वाचन करते हैं। विद्यार्थी जीवन काल से ही धर्म जागरण की ओर अपना कदम बढ़ा चुके थे। उनके जीवन में क्या चुनौतियाँ रही हैं और समाज को किस प्रकार से वह संदेश देना चाहते हैं, जिसे लेकर महाराज दुर्गेश शर्मा से हमारे संवाददाता ने खास बातचीत की है।
हमारे साथ पंडित दुर्गेश शर्मा जी चर्चा में मौजूद हैं। कहा जाता है कि भारतवर्ष जो है ऋषि मुनियों का देश है और यहाँ हमेशा धर्म को लेकर के और अन्य विषयों को लेकर के वेद, गीता, शास्त्र, इन सारी चीज़ों को लेकर के काफ़ी जो है धार्मिक चर्चाएँ और विभिन्न प्रकार के आयोजन होते रहते हैं। हमारे साथ पंडित दुर्गेश शर्मा जी हैं जो भगवताचार्य हैं। श्री शिव महापुराण जो है आज उनके मुखारबिंद से खैरझिटी ग्राम में हो रहा है। हम जानेंगे कि क्या विशेष रहा है और श्री शिव महापुराण के बारे में कुछ बातें जानेंगे, साथ ही आध्यात्मिक, धार्मिक, सामाजिक अन्य विषयों पर भी उनसे चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं रुपेश साहू, साधना न्यूज़ आप देख रहे हैं। आप हम अभी चर्चा का जो सिलसिला है वो लगातार जारी रखते हैं। आपको मिलवाते हैं भगवताचार्य श्री पंडित दुर्गेश शर्मा जी से। बहुत बहुत स्वागत है सर।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद साधना न्यूज़ का। मैं दुर्गेश शर्मा, कथावाचक, धर्मशास्त्र की चर्चा करते हैं और अपने व्याख्यानों के माध्यम से लोगों को धर्म से और भगवान से जोड़ने का प्रयास करते हैं।
आज हिंदू राष्ट्र है भारत देश जो है, राम भगवान की जो है प्राण प्रतिष्ठा भी होने वाली है 22 जनवरी को। उन सारी चीज़ों आप कैसे देखते हो उन सारी चीज़ों को?
मैं इस फैसले का सहृदय स्वागत करता हूँ और एक राम भक्त होने के नाते मैं बहुत बहुत प्रसन्न हूँ। और जहाँ जहाँ भारत ही नहीं विश्व में जहाँ जहाँ भी सनातनी रहते हैं उनको बहुत हृदय से प्रसन्नता हो रही होगी। और मैं ये चाहता हूँ कि ये फैसला बहुत पहले आ जाना चाहिए था, लेकिन खैर देर आए दुरुस्त आए वाली व्यवस्था है, तो कोई बात नहीं, हम इनका स्वागत करते हैं।
जानना ये चाहेंगे कि पहले जो है आप जो है एबीवीपी का छात्र हुआ करते थे कॉलेज में, एबीवीपी का जो आप प्रतिनिधित्व करते थे गुरु घासीदास कुरुद कॉलेज में, तो आज की आज की वर्तमान परिदृश्य में देखा जाए तो आज जो है आप एक कथावाचक के रूप में क्षेत्र में उभरे हैं और मेघा के निवासी हैं आप। कैसे आपके मन में आ, प्रभु का भजन करने का, कीर्तन करने का, कथावाचन करने का प्रेरणा आपको कहाँ से मिला है? शिक्षा दीक्षा और रहन सहन के बारे में हम जानना चाहेंगे।
जी आ, बात ऐसी है कि हमारे दादा पिताजी जो हमारे पूर्वज हैं, जो ब्राह्मण जो कर्म है वेद पठन करना, ज्ञान देना और ज्ञान लेना, कथा वाचन करना, ये शुरू से हमारे जब हम छोटे थे तब से देखते देखते सीखते सीखते मन में थी। लेकिन क्या है आज के समय में शिक्षा अध्ययन करना भी बहुत ज़रूरी है। तो स्नात मैं पढ़ा, कथा तो चल ही रही थी, लेकिन स्नातकोत्तर होने के बाद मैंने कथा को प्रधानता देते हुए और एबीवीपी की बात आई तो उन्होंने राष्ट्रवाद की नीति स्वामी विवेकानंद जैसे विचारधाराओं पे चलने वाली एबीवीपी है। इस कारण मैं हमेशा एबीवीपी ही नहीं, साथ में जो राष्ट्र को लेकर के जोड़ने का काम करती है, जो राम राज्य की परिकल्पना को पूर्ण करने में सहायता प्रदान करती है, मैं हमेशा उनका तत्परता के साथ साथ खड़ा रहता हूँ, तैयार रहता हूँ।
विष्णु पुराण है और जो है भागवत है और अन्य जो कथाएँ हैं वो है, लेकिन आपने श्री शिव महापुराण चुना है और इन सारी चीज़ों में आप कैसे रुचि रखते हैं और श्री शिव महापुराण के बारे में जनता को बताएँगे, दर्शकों को बताएँगे।
जी जी। दरअसल श्रीमद् भागवत कथा और राम कथा भी करते हैं, लेकिन वर्तमान समय हम देखें तो शिव भक्ति माहौल शिव भक्ति का है और शिव के आराध्य प्रभु श्री रामचंद्र जी हैं। स्वयं स्वयं भगवान शिव ने राम जी का परीक्षा लेने के कारण, असत्य वचन के कारण माता सती का त्याग कर दिया था और भगवान श्री रामचंद्र जी ने समुद्र लांघने से पहले ज्योतिर्लिंग की स्थापना की थी, जो द्वादश ज्योतिर्लिंग में है, उनका स्थान है रामेश्वरम पावन धाम है। तो इस प्रकार हम देखें राम और शिव अलग-अलग नहीं हैं, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं।
यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहाँ नारियों की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं। वर्तमान समाज में अगर हम देखें तो इस प्रकार का बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है। क्या ऐसे करें शर्मा जी कि फिर से वो राम राज्य आ जाए और नारियों का जो सम्मान है पूर्व में जो होता रहा है, अन्य युग में होते रहा है, वो कलयुग में भी होने को मिले।
जी जी, सनातन धर्म और हिंदू धर्म की ये सबसे बड़ी खूबसूरती है कि माताओं को पहले स्थान पर रखा था। जैसे कि शंकर जी से पहले माता गौरी, गौरी शंकर कहा जाता है। माता सीता होती हैं तो सीता माता को पहले रखा जाता है, बाद में राम कहा जाता है। जय जय सीताराम, जय राधे श्याम। तो भारत की जो संस्कृति है, देवताओं की संस्कृति है, ये राष्ट्र की अमूल्य धरोहर। माताओं को पहले स्थान तो दिया गया, लेकिन आजकल जो पुरुष हैं वो माताओं को सम्मान नहीं दे पा रहे हैं। इसके लिए लोगों को कथा से भी जोड़ना पड़ेगा, लेकिन कथा ही एक ऐसा माध्यम से है जिनसे लोग भगवान से सीधा रिश्ता स्थापित करते हैं, जिससे कि लोग युवा सभी वर्ग के लोग इनमें आते हैं, जिससे कि उनको मातृभक्ति के बारे में पता चलेगा और नारियों का सम्मान करेंगे।
जी, आप जो है नारियों के सम्मान के लिए ऐसा कथा के माध्यम से कुछ दर्शकों को कहना चाहेंगे कि आगे जो है सम्मान जो है नारियों को मिल सके?
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, एक सत पतिव्रता नारी, पतिव्रता नारी अपने पति की दीर्घायु के लिए काल कामना करती है। जैसे कि आपने सुना होगा सावित्री जो वट वृक्ष की पूजा करती है माताएँ, तो अपने पति की लंबी उम्र के लिए भगवान भगवान से भी सत्यनारायण को मृत्यु के उस मार्ग से भी सावित्री माता है तो कम से कम लोगों को अपनी पतिव्रत धर्म का पालन करना ही चाहिए, साथ ही पत्नियों को सम्मान देना चाहिए। ऐसी बहुत कथाएँ हिंदू धर्म में है।
समाज को खोखला करने का काम एक बहुत जो विशेष है वो है नशा। नशाखोरी के पीछे आज जो है आवाम पीछे पड़ रही है, जनता नशा के पीछे भाग रहे हैं। कहा भी जाता है नशा नाश का जड़ है भाई, फल इसका अतिशय दुखदाई। ये जो अर्थ है उसको हम समझना चाहेंगे आप।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि नशा नाश का जड़ है और नशा कई प्रकार का हो रहा है। नशा सिर्फ शराब ही नहीं है, नशा है गलत चीज़ों में पड़ने से, कुसंगत में, चोरी भी एक नशा है, चोरी करने की नशा है। बैठे बैठे लोग खाएंगे पिएंगे ऐसा सोच बना लिए हैं। इसको हम कथा के माध्यम से बताने का प्रयास करते हैं, लोगों को प्रेरणा देने का कार्य करते हैं कि चोरी करने वाले का क्या परिणाम होता है, क्योंकि लोगों को जब परिणाम और सजा के बारे में जब होती है तो लोगों में थोड़ी जागृति आती है। तो पूरी तो नहीं कहेंगे, लेकिन अधिकांश समाज इसे सुधरने की दिशा में अपने आप को अपने आप को तैयार करता है।
और अन्य जो चीज़ें हैं जैसे धार्मिक, सामाजिक बहुत सारी चीज़ हैं। धर्म का काम जो है देखा जा सकते हैं कि 22 जनवरी को श्री रामलला जी का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है और कई ऐसे चीज़ हैं। ज़्यादातर जो लोग हैं बंद पड़े हुए जो शिव मंदिर थे, पुराने शिव मंदिर, उसमें आज जल अभिषेक हो रहा है और बाकायदा जो है सोमवार को व्रत कर रहे हैं लोग और कोई भी मनोकामना मान मान रहे हैं, मनोकामना करते हुए आज जल अभिषेक करते हैं। एक लोटा जल सब समस्या का हल। ये जो कथन है आ, आप कैसे मानते हैं इन सारी चीज़ों को? आप भी एक शिव भक्त हैं और कथावाचक हैं, है ना?
जी, निश्चित रूप से आपने बिल्कुल सही कहा कि अभी हाल ही के 2-3 वर्षों में भगवान शिव के मंदिरों में कुछ ऐसे मंदिर थे जहाँ पे जाले लग गए थे। कई सालों से बनने के बाद वहाँ पेंट भी नहीं, रंग रोगन भी नहीं हुआ था। लेकिन कहीं न कहीं शिव जी की भक्ति लोगों पे हुई, तब लोगों ने मानना स्वीकार किया। जैसे कि कोई भी चीज़ को लोग तब मानते हैं जब उसका फल मिलता है, परिणाम अच्छा होता है। लोगों ने शिव भक्ति करी, भोले बाबा ने सब पे कृपा करी, मनोकामना पूर्ण हुई। अभी तो ये शुरुआत है, 21वीं सदी हिंदू हिंदुओं की सदी है, सनातनियों की सदी है। आप देखेंगे व्यापक परिवर्तन और राम राज्य की परिकल्पना की ओर हमारा भारत देश बहुत तेजी गति से बढ़ रहा।
सनातनी और धर्म इन सारी चीज़ों को लेकर के कई राजनीतिक दंगे और कई जगह जैसे कवर्धा की बात करें या साझा की बात करें, कई जो है इन सारी चीज़ों में देखा गया है। आप क्या कहना चाहेंगे कि वाकई में जो सनातनी है, धर्म है और कई धर्म को मानने वाले हैं, जैसे राम भक्त है, हनुमान भक्त है, शिव भक्त है, कैसे ये सारी चीज़ों को आप देखते हैं?
जी, वैसे तो भारत क्या है, सनातनियों का देश है, लेकिन भारत की परंपरा रही है कि जो भारत में आता है, यहाँ की रहन सहन, यहाँ की व्यवहार प्रेम को देखकर इसमें ही मिल जाता है। मतलब भारत एक गंगा है, सभी धर्म के लोग आके मिल गए। लेकिन इसमें दो मत की बात नहीं कि भारत का सौहार्द को बिगाड़ने वाले, भारत में अशांति की व्यवस्था स्थापित करने वाले ऐसे जो भी तत्व होंगे, मैं किसी धर्म का नाम नहीं लूँगा, लेकिन ऐसे लोगों को खदेड़ा जाना चाहिए। और जो हिंसा, आपने देखा होगा कोई हिंदू आज तक आतंकवादी नहीं हुआ है, हिंदू सनातनी आतंकवादी नहीं हुआ है। इसका मतलब साफ ये है, हम यही स्पष्ट शब्दों में कहना चाहते हैं कि हम शांति में रहने पे विश्वास करते हैं, लेकिन हम कोई एक गाल को थप्पड़ मारे दूसरा तैयार नहीं करेंगे, बल्कि उसको चार थप्पड़ लगाने वाले भारत की शस्त्र भी उठाने की संस्कृति है। तभी भगवान श्री कृष्ण जो बांसुरी बजाने वाले ने सुदर्शन चक्र चलाया, महाभारत जैसी यहाँ पे गाथा गथी हुई गाय थी।
श्री कृष्ण जी कहते हैं, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। क्या कलयुग में भी इस तरह का जो पाप बढ़ रहा है उसको कोई कोई सुधारने वाला और पाप को कम करने वाला ऐसे व्यक्ति तो आना चाहिए?
जी जी बिल्कुल आना चाहिए और शास्त्रों में इसका उल्लेख भी है, विद्वानों का भी ये मत है। जैसे कि सतयुग में पाप नहीं था, त्रेता युग आई तो हल्का सा पाप हुआ, द्वापर में और पाप बढ़ा, और कलयुग में तो घोर पाप होने वाला है। यहाँ पे भाई का भाई से नहीं बनता, कत्ल कर दिया जाता है, चोरी डकैती दुष्कर्म, माताओं के साथ दुष्कर्म किया जा रहा है, भगवान के मंदिरों को भी तोड़ा जा रहा है। इससे भी भयानक कलिकाल कलयुग आने वाला है और एक समय आएगा भगवान कल्कि जन्म लेंगे और पुनः धर्म की स्थापना करेंगे और जो युग के परिवर्तन है और नई युग की शुरुआत भी होगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद शर्मा जी। गंगा बदला यमुना बदला मुहाना जरूर बदलेगा, कुछ हम बदले कुछ तुम बदलो कुछ हम बदले जमाना जरूर बदलेगा, ये कथन आपका है। बहुत बहुत धन्यवाद शर्मा जी हमारे दर्शकों को बताने के लिए। इसी के साथ कैमरामैन ज्ञानचंद साहू के साथ रुपेश साहू, साधना।
फिलहाल के बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए साधना न्यूज। नमस्कार।